नमस्कार, quick India चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि snapchat ko login kaise karte हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप भी अपने फ़ोन में snapchat को login करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में snapchat को ओपन करना है। तो चलिए snapchat को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद अब आपको कुछ इस तरह से snapchat दिख जाएगा। अब यहाँ पर नीचे में आपको एक लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको snapchat को login करने के लिए आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। तो चलिए लॉगिन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब आपको ऊपर में फ़ोन नंबर का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पर अगर आप अपना snapchat का अकाउंट फ़ोन नंबर से बनाए हुए हैं तो आपको फ़ोन नंबर डालना है। अगर आप अपना snapchat का अकाउंट ईमेल आईडी से बनाए हुए हैं या आपको अपने snapchat account का आपको यूज़र नेम याद है तो आपको क्या करना है कि यूज ईमेल और यूज़र नेम पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर में आपको यूज़र नेम और ईमेल डालने के लिए आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम अपना यूज़र नेम डाल लेते हैं। यहाँ पर जो भी आपको अपना जो भी चीज़ डालना है जैसे कि यूज़र नेम, ईमेल आईडी, तो वह डाल सकते हैं। डालने के बाद अब आपको नीचे में पासवर्ड का ऑप्शन मिलता है। अब यहाँ पर जो भी आपका snapchat का पासवर्ड है वह डालना है। तो चलिए यहाँ पर हम अपना snapchat का पासवर्ड डाल लेते हैं। डालने के बाद अब आपको क्या करना है कि नीचे में आपको एक save login information on your device का ऑप्शन मिलेगा। यानी कि जो भी आप अपने snapchat account को login कर रहे हैं, आप यूज़र नेम डाले हैं, पासवर्ड डाले हैं, इसको आप सेव करना चाहते हैं, चाहते हैं कि आप जब भी snapchat account login करें तो आपको यह ना डालना पड़े, तो यहाँ से इसको आप टिक रख सकते हैं, नहीं तो यहाँ से इसको आप अनटिक कर सकते हैं। अनटिक कर देंगे तो यहाँ से जो भी आपका मोबाइल नंबर है, यूज़र नेम है, पासवर्ड है, वह सेव नहीं होगा और जब भी आप अपने snapchat को login करेंगे तो फिर से डालना पड़ेगा। अब यहाँ पर सभी चीज़ डालने के बाद आपको क्या करना है कि लॉगिन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में snapchat login हो गया है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में snapchat को login कर सकते हैं। धन्यवाद।